नमस्कार साथियों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे Civil Engineering Unity चैनल में। आज हम फोर लेग स्टिरप्स का BBS निकालना सीखेंगे और इसका type 2 है। पिछले में हम टाइप 1 बता चुके थे कि इस अवस्था में अगर हमारा BBS स्टिरप यूज हुआ है तो हमारा किस तरह से हम फोर लेग स्टिरप्स का हम BBS निकालेंगे। तो आज हम जानेंगे कि इस अवस्था में हमारा अगर यूज हुआ है तो हम किस तरह से निकालेंगे। ये हमारा देखिए, ये यहाँ पे इस स्थिति में है, 1 2 3 4, 4 हमारा है। इस अवस्था में हमारा यूज होगा तो हम किस तरह से निकालेंगे, तो इसको हम समझ लेते हैं कि ये देखिए ग्रीन कलर का हमारा यहाँ से और दूसरा हमारा ब्लैक कलर से यहाँ से आया, फिर यहाँ से यहाँ से स्थिति आई। जो हमारी साइज है 600 और 300 की है, कॉलम या बीम जहाँ पे इसका यूज कर रहे हैं 300 600, 600 एम एम हमारा साइज है। अब हम सबसे पहले इस तरह से अगर आएगा शेप साइज आपके ड्राइंग में तो किस तरह से निकालेंगे इसको देखते हैं। इसको निकालने के लिए ये आपका जो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस रहता है ये समान होता है। तो अगर हम सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस को फाइंड कर लेते हैं, निकाल लेते हैं, तो हमारा दोनों जो रेक्टेंगुलर स्टिरप्स यूज हुआ है उसमें, तो उस दोनों का BBS निकालेंगे। तो यहाँ से हम देखिए, सबसे पहले सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस निकालने के लिए हम पहले इस सेंटर से और इस सेंटर के बीच की हम निकाल लेते हैं। तो इसे हम माने हैं एक्स, तो एक्स निकाले हैं छः सौ माइनस चालीस माइनस चालीस, छः सौ हमारा टोटल हमारा है, टोटल हमारा है छः सौ हमारा एक कवर सहित हमारा छः सौ है, और छः सौ में से हम चालीस एम एम का कवर यहाँ पे माइनस किए, चालीस एम एम का कवर यहाँ पे, तो ये हमारा कवर माइनस हो गया। अब हम <coughs> आठ एम एम माइनस किए हम यहाँ से डाया बार स्टिरप्स का डाया बार, दो जगह से हमारा डाया बार माइनस हो गया। अब जो ये हमारी बार लगी है, अब इसका सेंटर तक पहुंचना है, ये हमारा सोलह एम एम डाया की बार है, कॉर्नर कॉर्नर पे जितनी हमारी बार लगी है सोलह एम एम की डाया है। तो आठ एम एम हम इधर से यहाँ से यहाँ आधा डाया पे आ गए तो हम यहाँ पहुँच गए, और आठ एम एम से दूसरे साइड से हम माइनस किए तो इसको सेंटर तक पहुँच गए। इस सेंटर को एक्स की वैल्यू हमारी आ गई चार सौ अड़तालीस एम एम, यानी इस सरिये के सेंटर से लेकर इस सरिये के सेंटर से जो हमारी मेन बार है वो चार सौ अड़तालीस एम एम आ गई। अब हमारा देखिए इसमें हमारा एक सरिये से दूसरे सरिये के बीच की दूरी सेम है, तो हमारा देखिए एक दो तीन, तो हम इससे तीन से डिवाइड कर देंगे तो हमारा एक से दूसरे स्टिरप्स के बीच की यानी सेंटर की हमारी दूरी मिल जाएगी। जैसे हम एक्स की वैल्यू तीन से डिवाइड किए हैं तो ये हमारा एक सौ बासठ दशमलव छः छः एम एम आ गया हमारा। ए की वैल्यू भी आ जाएगा, जो बी की है, सी की है, डी की वैल्यू इस तरह से मिल जाएगा। अब आपको कटिंग लेंथ निकालना है, कटिंग लेंथ निकालना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए तो सबसे पहले ए निकालेंगे तो ए की वैल्यू आपको आसानी से मिल जाएगी। ऊपर का कवर माइनस करेंगे, नीचे का कवर माइनस करेंगे और जो आठ एम एम की स्टीरप्स गई है इसके हाफ सेंटर तक जाएंगे और ऊपर की स्टीरप तक हाफ सेंटर तक जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन सौ में से चालीस माइनस, चालीस माइनस कवर, चार एम एम डाया बार, डाया बार, तीन सौ बारह आ गया ए की वैल्यू। इसी तरह से हम बी की वैल्यू को निकाले हैं तो बी की वैल्यू तो हमारी आ गई, बी की वैल्यू हमारी एक सौ बी सी और डी बराबर हमारा एक सौ बासठ दशमलव छः छः एम एम हमें मिल गया। अब हमें कटिंग लेंथ निकालना है तो आप ग्रीन को भी ले सकते हैं, ग्रीन वाला की हम पहले निकाल लेना है, ग्रीन वाला, ग्रीन वाला को ले लेंगे, फिर उसके बाद ब्लैक वाले को लेंगे, एक का निकाल लेंगे, दुगना कर देंगे तो दोनों का निकल जाएगा। तो ग्रीन वाला का हम निकाल रहे हैं, दिखाई दे रहा है पूरा। तो यहाँ पे देखिए ग्रीन वाला निकालेंगे तो यहाँ से जो हमारी है सेंटर से सेंटर, यहाँ सरिया की हमारी ए वैल्यू चाहिए जो कि यहाँ पे मिल गया है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक इस सरिये के सेंटर तक की हमें चाहिए, तो हम वहाँ पे क्या बेंड डिडक्शन नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस सरिये से सेंटर से लेकर हमारी वैल्यू है और इस सरिये के सेंटर तक की एक सौ बासठ, एक सौ बासठ हो गया, ये तो फाइनल हो गया आपका। अब हम एक ग्रीन वाले के सेंटर तक जाएंगे तो ये हम आठ एम एम इधर बढ़ेंगे, तो यहाँ पे मान लीजिए इसको हम क्या माने, इसको हम मान लें एक्स ही मान रहे हैं, वाई ही मान रहे हैं, वाई ही माने हैं। यहाँ पे एक सौ बासठ प्लस एक सौ बासठ हो गया, एक सौ बासठ वैल्यू हमारी हो गई, दोनों हम कवर कर लिए। अब हमें आठ एम एम <coughs> इसको प्लस करना, आठ एम एम एक साइड से, आठ एम एम दूसरे साइड से हम प्लस कर लिए। अब ये जो स्टीरियप्स है ग्रीन कलर की दिखाई दे रही है उसके सेंटर तक जाना है, तो चार एम एम और प्लस करेंगे इस साइड से और चार एम एम उधर से प्लस करेंगे, ये हमारा आएगा तीन सौ उनचास दशमलव तीन दो एम एम आ गया। अब हमारा मिल गया। इसे मान लीजिए इन दोनों को सी प्लस डी को मिला के हम वाई ले ले रहे हैं, तो C plus D, C plus D बराबर वाई, तो वाई की वैल्यू हमारी आ गई तीन सौ उनचास दशमलव तीन दो एम एम आपकी आ गई। अब हमें तो मिल गया, अब तो आसानी से निकल जाएगा आपका कटिंग लेंथ। तो टू ए और टू वाई, यानी टू ए ए ए हो गया इधर का इधर का, और टू वाई वाई इन दोनों को मिला के है वाई वाई इधर हो गया, टू वाई हो गया, और प्लस हुक लेंथ और 135 डिग्री के बेंड, बेंड के लिए हम लेते हैं ट्वेल्व डी, ट्वेल्व डी लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए टू ए का वैल्यू तीन सौ बारह और वाई की वैल्यू तीन सौ बत्तीस plus two, two D dia bar यहाँ पे हमारा कितना है, डाया आप बार हमारा आठ एम एम का है। तो इसको हम टोटल सॉल्व करेंगे तो हमारा कटिंग लेंथ आ जाएगा पंद्रह वन पंद्रह चौदह <coughs> यानी एक हज़ार पाँच सौ चौदह दशमलव छः चार एम एम हमारा लंबी सरिया कटाएंगे तो एक ग्रीन वाला का हमारा निकल के आएगा। और एक में इसी टाइप से दो सरिये एक जंक्शन पे हमारा दो यूज होंगे रेक्टेंगुलर स्टीरप्स, इसलिए आप दुगना कर देंगे, इसका निकाल लेंगे। मान लीजिए यहाँ पे निकाल रहे हैं 150 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है, मान लीजिए यहाँ पे 15 मीटर हमारा है, 15 मीटर है हमारा, 15 मीटर मान लीजिए है, तो 150 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है, तो इसी से डिवाइड कर देंगे जितना भी हमारा आएगा, यानी 1500 एम एम हमारा हो गया, 1500 150 यानी हमारा 10 आ गया, 10 हमारा लगेगा, तो 10 तो हम सिंगल निकाले हैं और डबल कर देंगे 10, 20 स्टीरप्स हमारा आ जाएगा इसके लिए। तो इसका कटिंग लेंथ इस तरह से निकलता है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हो रही है आपको तो बिल्कुल कमेंट करके पूछिएगा, मैं बिल्कुल जवाब देने की कोशिश करूंगा। मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में सिक्स लेग स्टीरप्स का कटिंग लेंथ किस प्रकार निकालते हैं उस टॉपिक पर। Thank you for watching video.